तो आज मेरी स्माइल का रीजन है मेरी फर्स यूटूब पेइमेंट मुझे इनी फर्स यूटूब पेइमेंट दो मंच के अंदर रिसीब हो गई क्योंकि मेरा चैनल जो है कुछी दिन में मॉनेटाइजेशन में अन हो गया था विकाउस वाइरल हो गई थी तो सबके मैंड में यह कुशन जरूर होता है कि उनको कितने पैसे मिलते हैं या क्या ऐसा सिस्टम होता है यूटूब का कि यूटूब जो है आपको इस अकॉर्डिंग पैसे देता है तो दे से नहीं मिलेगा तो आज इस वीडियो में मैं बदाने जा रही हूं कि मुझे कितने पैसे मिले थे मेरी फर्स्ट यूटूब पेमेंट से तो देखो क्या था कि जो मेरी वाइरल वीडियो हुई थी वह आदी होने के बाद मेरा जो है मॉनेटाइजेशन हो गया था और उस पे 5,000,000 व्यूज थे उसके पाद में मॉनेटाइजेशन के बाद में उस अक्वार्डिंग मुझे मेरी पेमेंट रिसीफ हुई थी और अगर आप यूटूब पे हैं तो आपको पता होगा कि यूटूब पे हम कभी पेमेंट रिवील नहीं कर सकते और किसी से भी नहीं कि मेरी पेमेंट किनी थी तो मैं आपको जस्ट एक हिंग देती हूं कि जो मेरी पेमेंट थी उससे मैं यह मोबाइल खरीच सकते हूं तो आप अंदाजा लगा लेंगे अब कि मेरी पेमेंट कितनी थी और अगर आपको भी यूटूब पे आना है तो फर्सली आपको 4000 घंटे पूरे करने पड़ेंगे 1000 आपके सब्सक्राइबर होने चाहिए अगर यह दोनों क्रेटिगरी आपकी फुल्फिल हो रही है तो आपका चैनल मॉनेटाइजेशन के लिए चला जाता है जहां पर आपका मॉनेटाइजेशन ओन होता है तो आपको पहले तो ऐसी कोई आपका चैनल मॉनेटाइजेशन ओन कर लेंगे तो आपकी जो एड हो हर वीडियो पर रन होने लग जाती है तो अगर आप यूटुब पे आये हैं तो आपने कोशी है करनी है कि जो चलता आ रहा है आप उसके साथ ही गो थू हो और वही वीडियो बनाओ जो मुसली साथतर हो चाए जिसमें आपका शॉक हो चाहिए हो हौल में हो चैलेंज में हो चैलेंजेस में हो चैया एंट्रेमंड में हो चैया पीप लागिंग में हो और कोई भी एक्टिविटी में आप बना सकते हो अपको यूटू पर एगुलर हो पड़ेगा ताकि यूटूब जो हाँ तो मुझे फर्स पेमेंट की जर्नी तो मुझे फर्स पेमेंट लेकर जितना अच्छा लगार आपको नहीं अच्छा लगेगा तो आप भी अगर यूट्यूब पर आना चाहते हो तो यह दो कैटेगरी सब्सक्राइबर की फुल्फिल करने के बाद आप भी अपने यूट्यूब चैनल पर चलवा सकते हो इसका कोई फिक्स नहीं है कि अपको कितने पैसे आएंगे मुझे इतने आया हो सकता आपको इस तरी भी जाद आ जाए तो यह है कि आपको बस दिल लगा के काम करना है और ए आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकूँ पस आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और हाँ अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा ताकि अगर किसी को ऐसी प्रॉब्लम है तो वह भी जाने और वह उसको भी सुल्यूशन मिले ताकि वह भी आगे बढ़ते हैं थैंकि